आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा क्वेश्चन है what is the lenggth of DNA in a typical mammalian cell. तो फ्रेंड्स हमें यहाँ पर बताना है कि टिपिकल mammalian cell में जो DNA होता है उसकी लेंथ कितनी होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो DNA होता है इन अ mammalian cell उसकी लेंथ होती है अबाउट 2.2 मीटर्स, ठीक है। अब इतनी लेंथ उसकी कैसे होती है? तो फ्रेंड्स जो DNA होता है हमारे न्यूक्लियस में वो वेल अरेंज्ड होता है, ठीक है। अब जो हमारा न्यूक्लियस होता है उसके अंदर प्रेजेंट होता है क्रोमोसोम। क्या प्रेजेंट होते हैं उसके अंदर? क्रोमोसोम। अब जो क्रोमोसोम है वो भी कंसिस्ट करते हैं क्रोमेटिन फाइबर को। किसको? क्रोमेटिन फाइबर को। अब फ्रेंड्स हमें पता है कि क्रोमेटिन फाइबर क्या होते हैं। क्रोमेटिन फाइबर जो है कंसिस्ट करते हैं न्यूक्लियोसोम को, एंड न्यूक्लियोसोम क्या होता है? एक अरेंजमेंट होता है DNA का ऑन हिस्टोन प्रोटीन, ठीक है। हिस्टोन के ऊपर जो DNA होता है वो कॉम्पैक्ट फॉर्म में वेल अरेंज्ड होता है, ठीक है, उसी को हम न्यूक्लियोसोम कहते हैं, ठीक है। एंड जो क्रोमोसोम होता है वो क्रोमेटिन का कॉम्पैक्ट फॉर्म होता है। तो जो DNA होता है कॉम्पैक्ट फॉर्म में प्रेजेंट होता है इन क्रोमोसोम्स। तो अगर उसे हम अनवाइंड करें तो उसकी जो लेंथ होगी वो होगी 2.2 metre. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।